नमस्कार साथियों, आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा जयपुर की ओर से प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु विद्यार्थियों की सहायता के लिए ज्ञान सुधा कार्यक्रम के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे राजस्थान के शिलालेखों की। उत्कीर्ण अभिलेखों के अध्ययन को एपिग्राफी यानी पुरालेख शास्त्र कहा जाता है। अभिलेखों एवं दूसरे पुराने दस्तावेजों की प्राचीन लिपि का अध्ययन पेलियोग्राफी या पुरालिपि शास्त्र कहलाता है। भारतीय लिपियों पर पहला वैज्ञानिक अध्ययन डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किया था। उन्होंने भारतीय लिपियों पर भारतीय प्राचीन लिपिमाला नाम की एक पुस्तक की रचना की। अब हम बात करते हैं घोसुंडी शिलालेख। द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व का यह लेख नगरी चित्तौड़ के समीप घोसुंडी ग्राम से प्राप्त हुआ है। इस शिलालेख का महत्व द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में भागवत धर्म का प्रसार, संकर्षण और वासुदेव की मान्यता और अश्वमेध यज्ञ के प्रचलन से है। इस प्रकार भागवत धर्म के प्रचलन की जानकारी देने वाला यह राजस्थान में प्राचीनतम प्रमाण है। नानसा यूप स्तंभ लेख। भीलवाड़ा ज़िले में स्थित इस यूप स्तंभ की स्थापना 225 ईस्वी में की गई थी। इस लेख से पता चलता है कि शक्ति गुण रूप नाम के व्यक्ति ने यहाँ षष्ठी रात्रि यानी छह रात्रों में एक यज्ञ संपन्न किया था। इस स्तंभ की स्थापना पश्चिमी शक क्षत्रपों के राज्यकाल में सोम द्वारा की गई थी। बड़वा स्तंभ लेख। बारां ज़िले में अंता के समीप बड़वा ग्राम से दो सौ अड़तीस उनतालीस ईस्वी के तीन यूप स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। इनमें त्रिरात्र यज्ञों का उल्लेख है, जिनमें बलवर्धन सोमदेव और बलसिंह नामक तीन भाइयों ने संपादित किया था। एक अन्य लेख में मौखरी वंशी धनत्रात द्वारा किए गए आयाम, यानी कि एक पूरे दिन के बाद दूसरे दिन तक चलने वाले यज्ञ का उल्लेख किया गया है। गंगधार का लेख। यह लेख झालावाड़ ज़िले में गंगधार नामक स्थान से प्राप्त हुआ है, जिसकी भाषा संस्कृत है। इस लेख के अनुसार राजा विश्वकर्मा के मंत्री मयूराक्ष ने एक विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था। उसने तांत्रिक शैली का मातृगृह और एक बावड़ी का भी निर्माण करवाया था। इस लेख से पांचवी शताब्दी की सामंती व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। भ्रमर माता का लेख। छोटी सादड़ी चित्तौड़ के भ्रमर माता मंदिर से प्राप्त इस लेख की तिथि है 490 ईस्वी। संस्कृत पद्य में लिखित इस प्रशस्ति का रचयिता ब्रह्मसोम और उत्कीर्ण पूर्वा था। इसमें गौरवंश और औलिकर वंश के शासकों का वर्णन है। यह लेख प्रारंभिक सामंत प्रथा और पांचवीं शताब्दी की राजनीतिक स्थिति की जानकारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है।
फिर है सामोली शिलालेख। उदयपुर ज़िले में एक ग्राम है सामोली, यहाँ से यह लेख प्राप्त हुआ है। यह गुहिल वंश के शासक शिलादित्य के समय का है। मेवाड़ के गुहिल वंश के समय को निश्चित करने का तथा उस समय की आर्थिक और साहित्यिक स्थिति की जानकारी के लिए ये लेख बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। अपराजित का शिलालेख। विगत संवत 718 में यह लेख बना था। यह लेख नागदा के समीप कुंडेश्वर मंदिर की दीवार पर लगा हुआ था, जिसे डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने विक्टोरिया हॉल म्यूज़ियम अजमेर में संरक्षित करवाया। इस लेख की जो भाषा है वो संस्कृत है। गुहिल शासक अपराजित के इस लेख से गुहिलों की उत्तरोत्तर विजयों के बारे में बड़ी अच्छी सूचना मिलती है। इस लेख के अनुसार अपराजित ने एक तेजस्वी शासक वराह सिंह को पराजित कर अपना सेनापति नियुक्त किया। इसमें विष्णु मंदिर के निर्माण का भी उल्लेख है। इस लेख की सुंदर लिपि और स्पष्ट भाषा से मेवाड़ में विकसित शिल्प कला का पता चलता है। इससे सातवीं शताब्दी की मेवाड़ की आर्थिक तथा राजनीतिक व्यवस्था के बारे में भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। इस प्रशस्ति की रचना दामोदर ने की और इसे यशो भट्ट ने उत्तीर्ण किया था। चित्तौड़ का मान मोरिका लेख। सात सौ तेरह ईस्वी का यह लेख चित्तौड़ के पास मानसरोवर झील के तट पर कर्नल टॉड को प्राप्त हुआ था। इसके रचयिता पुष्प और उत्कीर्ण शिवादित्य थे। जेम्स टॉड ने इस लेख को ब्रिटेन ले जाते समय किसी कारणवश समुद्र में फेंक दिया था। परिणाम स्वरूप इस लेख की प्रतिलिपि केवल जनरल टॉड की पुस्तक में ही एनाल्ट्स में मिलती है। कणसवा का लेख। यह लेख कोटा के निकट कंसुआ के शिवालय से मिला है। इसकी तिथि सात सौ अड़तीस ईस्वी है। इस लेख में धवल नाम के मौर्य शासक का उल्लेख है। इसके बाद किसी मौर्यवंशी राजा का राजस्थान में कहीं वर्णन नहीं मिलता। चाटसू की प्रशस्ति। यह प्रशस्ति जयपुर ज़िले के चाटसू नामक स्थान से प्राप्त हुई है, जिसमें चाटसू के गुहिल शासकों की वंश परंपरा और उनकी उपलब्धियों की जानकारी प्राप्त होती है। इस लेख से पता चलता है कि चाटसू के गुहिल प्रतिहार वंश के शासकों के अधीन थे। इस वंश में मेवाड़ के गुहिलों की भांति शिव भक्ति और विष्णु भक्ति का प्रचलन था। बुचकला शिलालेख। जोधपुर ज़िले में बिलाड़ा के समीप बुचकला गाँव के पार्वती मंदिर में यह शिलालेख मिला है। इसकी भाषा संस्कृत पद्य है। यह लेख प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय के समय का है। इस लेख में प्रतिहार वंश के शासक सामंतों के नाम मिलते हैं, जिसमें उस समय के शासकों और सामंतों के संबंध और स्तर का अनुमान लगाया जा सकता है। मंडोर का शिलालेख। यह लेख मूलतः मंडोर के विष्णु मंदिर में लगा हुआ था, जिसे बाद में जोधपुर के शहर पनाह में लगा दिया गया। यह लेख मंडोर के प्रतिहारों की वंश परंपरा जानने के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है।
घटियाल का शिलालेख। जोधपुर से 22 मील दूर घटियाल नामक स्थान पर एक जैन मंदिर, जिसे माता की साल कहते हैं, उसके पास स्थित स्तंभ पर चार लेखों का समूह है। चारों लेखों की भाषा संस्कृत है, जिसमें गद्य और पद्य का प्रयोग किया गया है। इस लेख में प्रतिहार शासकों, मुख्य रूप से कुकुक प्रतिहार की उपलब्धियों और राजनीतिक, सामाजिक व धार्मिक नीतियों के बारे में सूचना प्राप्त होती है। इस लेख में मग जाति के ब्राह्मणों का भी विशेष उल्लेख किया गया है, जो वर्ण विभाजन का द्योतक है। मग ब्राह्मण ओसवालों के आश्रय में रहकर निर्वाह करते थे तथा जैन मंदिरों में भी पूजा संपन्न करवाते थे। ये लेख मग द्वारा लिखे गए तथा स्वर्णकार कृष्णेश्वर द्वारा उत्कीर्ण किए गए थे। घटियाल के दो अन्य लेख। यह लेख भी मंडोर के प्रतिहार शासक ककुक के समय का है। इस लेख में हरिश्चंद्र से प्रारंभ कर ककुक तक के मंडोर के प्रतिहारों की वंशावली तथा उनकी उपलब्धियों का उल्लेख किया गया है। इस लेख का अंतिम श्लोक स्वयं कुकुक के द्वारा लिखा गया है, जिसमें प्रतिहार शासकों की विद्वता की जानकारी मिलती है। सारणेश्वर प्रशस्ति। यह प्रशस्ति उदयपुर के शमशान के सारणेश्वर नामक शिवालय के पश्चिमी द्वार के छपने पर लगी हुई है। इसकी भाषा संस्कृत और लिपि नागरी है। इस प्रशस्ति से तत्कालीन शासन तथा कर व्यवस्था पर प्रकाश पड़ता है। इसमें मेवाड़ के गुहिलवंशी राजा अल्लट और उनके पुत्र नरवाहन और मुख्य कर्मचारियों के नाम उनके पद सहित दिए गए हैं। इस प्रशस्ति के लिपिकार कायस्थ, पाल और वेलक थे। ओसिया का लेख। यह लेख संस्कृत पद्य में है, जिसे सूत्रधार पदाजा द्वारा उत्कीर्ण किया गया था। लेख में प्रतिहार शासक वत्सराज के रिपुओं का दमन करने वाला कहा गया है तथा उसके समय की समृद्धि पर प्रकाश डाला गया है। इससे उस समय के वर्ण विभाजन की भी जानकारी मिलती है। चित्तौड़ का लेख। इस लेख से परमार शासकों की उपलब्धियों, उनका चित्तौड़ पर अधिकार, चित्तौड़ की समृद्धि आदि पर प्रकाश पड़ता है। इस प्रशस्ति में देवालयों में स्त्री के प्रवेश को निषिद्ध बतलाया गया है, जो उस समय की सामाजिक व्यवस्था और धार्मिक स्तर पर भी स्त्रियों के साथ भेदभाव का परिचायक है। एक लिंग जी की नाथ प्रशस्ति। यह शिलालेख उदयपुर के एक लिंग मंदिर के पास लकुलिश मंदिर में लगा हुआ है। यह प्रशस्ति मेवाड़ के राजनीतिक और सांस्कृतिक इतिहास को जानने के लिए उपयोगी है। इस प्रशस्ति के रचयिता आम्र कवि थे। गुहिलवंशी शासक नरवाहन के समय उत्कीर्ण इस लेख की भाषा संस्कृत और लिपि देवनागरी है। हर्षनाथ मंदिर की प्रशस्ति। यह प्रशस्ति सीकर के हर्षनाथ मंदिर में लगी हुई है, जो संस्कृत पद्य भाषा में है। इससे चौहान शासकों के वंशक्रम और उनकी उपलब्धियों पर प्रकाश पड़ता है। इसमें वागड़ के लिए वारगढ़ शब्द का प्रयोग किया गया है। आहड़ का देउल कुलिका का लेख।
संस्कृत भाषा में लिपिबद्ध यह लेख मेवाड़ के गुहिल शासक शक्ति कुमार के समय का है, जो आहड़ के एक जैन मंदिर की देवकुलिका की छपने में लगा हुआ है। इस लेख से मेवाड़ के तीन शासकों अल्लट, नरवाहन और शक्ति कुमार के समय के अक्षपटलाधीशों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसमें अल्लट और प्रतिहार शासक देवपाल के मध्य युद्ध पर भी प्रकाश डाला गया है। इस युद्ध में देवपाल मारा गया था। मेवाड़ के प्राचीन शासकों और शासन संबंधी जानकारी के लिए लेख महत्वपूर्ण है। आहड़ का शक्ति कुमार का लेख। शक्ति कुमार के इस लेख को कर्नल टॉड अपने साथ इंग्लैंड ले गए। उन्होंने अपनी एनाल्स में इस लेख की विषय वस्तु का वर्णन किया है। संस्कृत भाषा के इस लेख में मेवाड़ के गुहिल शासक शक्ति कुमार की राजनीतिक प्रभुता और उसके समय में आहड़ की आर्थिक संपन्नता की जानकारी मिलती है। इस लेख में गुहिल शासक अल्लट की रानी हैया देवी को हुण राजा की पुत्री बताया गया है, जिसने हर्षपुर नामक ग्राम बसाया था। इस लेख में गोदत्त से शक्ति कुमार तक की पूरी वंशावली दी गई है, जो मेवाड़ के प्राचीन इतिहास के लिए महत्वपूर्ण है। जालौर का लेख। यह लेख जालौर के तोपखाना की इमारत की उत्तरी दीवार पर लगा हुआ था। वर्तमान में जोधपुर के संग्रहालय में रखा हुआ है। यह जालौर के परमारों से संबंधित है तथा बताया गया है कि परमारों की उत्पत्ति वशिष्ठ के यज्ञ से हुई थी। इस लेख से जालौर के परमार वंश के संस्थापक वाक्पति राज का उल्लेख है। चित्तौड़ का कुमारपाल का शिलालेख। चालुक्य शासक कुमारपाल का यह लेख चित्तौड़ के समिधेश्वर मंदिर में लगा हुआ है। इस लेख में चालुक्यों का यशोगान करते हुए मूलराज और सिद्धराज का वर्णन किया गया है। इस लेख से सिद्ध होता है कि चित्तौड़ पर कुछ समय चालुक्यों का शासन रहा था। इस प्रशस्ति का रचयिता दिगंबर जैन विद्वान रामकीर्ति था। किराड़ू का लेख। यह लेख किराड़ू बाड़मेर के निकट एक शिव मंदिर में उत्कीर्ण है। यह लेख एक प्रकार से राजाज्ञा है जिसमें चौहान सामंत आरणदेव ने मास के दोनों पक्षों में पक्षों की अष्टमी, एकादशी और चतुर्दशी पर पशुवध निषेध घोषित कर दिया था। दंड स्वरूप सर्वसाधारण में पाँच दम्र और राज्य परिवार के व्यक्ति से एक दम्र लेने की व्यवस्था से स्पष्ट है कि विशेष अधिकार को उस युग में मान्यता दी जाती थी। इस लेख में विभिन्न प्रकार के पदाधिकारियों का उद्देश्य उल्लेख भी मिलता है। बिजौलिया शिलालेख। यह शिलालेख बिजौलिया के पार्श्वनाथ मंदिर के समीप एक चट्टान पर उत्कीर्ण है। इस प्रशस्ति का रचयिता गुणभद्र तथा गोविंद ने इसको उत्कीर्ण किया। इसमें सांभर और अजमेर के चौहान वंश की सूची तथा उनकी उपलब्धियों की जानकारी मिलती है। इन चौहान शासकों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कहा गया है। बिजोलिया क्षेत्र, जिसे ऊपर माल भी कहा जाता है, उसे इस लेख में उत्तमद्री कहा गया है। अनेक क्षेत्रों के प्राचीन नाम इस लेख से प्राप्त होते हैं।
नादेसमा का लेख। यह लेख उदयपुर ज़िले के नादेसमा गाँव के चार भुजा मंदिर के निकट टूटे हुए सूर्य मंदिर के एक स्तंभ पर उत्कीर्ण है। इस लेख से पता चलता है कि जैत्र सिंह की राजधानी नागदा थी। इससे स्पष्ट है कि 1222 ईस्वी तक नागदा नगर नष्ट नहीं हुआ था। लूणवशाही की प्रशस्ति। यह प्रशस्ति देलवाड़ा के लूणवशाही मंदिर की है, जो संस्कृत भाषा में है और पद्य में लिखी गई है। इस लेख से आबू के परमार शासकों और तेजपाल व वास्तुपाल के वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इससे पता चलता है कि आबू के परमार शासक सोम सिंह के समय में मंत्री वास्तुपाल के छोटे भाई तेजपाल ने लूणव शाही नामक नेमिनाथ का मंदिर अपनी स्त्री अनुपमा देवी के श्रेय के लिए बनवाया था। बिट्ठू गाँव का लेख। पाली के पास बिट्ठू गाँव में यह लेख प्राप्त हुआ है। इस लेख से राव सिंहा के व्यक्तित्व और उसकी मृत्यु की तिथि निश्चित करने में सहायता मिलती है। इस लेख के अनुसार मारवाड़ के राठौड़ों का आदि पुरुष सिंहा से कुंवर था। उसकी पत्नी पार्वती ने उसकी मृत्यु पर देवल का निर्माण करवाया था। बिट्ठू गाँव के उक्त देवल पर यह लेख उत्कीर्ण है। इस लेख के ऊपरी भाग में अश्वरोही सिंहा को शत्रु पर भाला मारते हुए दिखाया गया है। चिरवा का शिलालेख। यह लेख उदयपुर के समीप चिरवा गाँव के एक मंदिर पर लगा हुआ है। आचार्य भुवन सिंह सूरी के शिष्य रत्न प्रभु सूरी ने इस लेख की रचना की और केली सिंह ने इसे उत्कीर्ण किया। इसमें गुहिल वंशीय शासकों पद्म सिंह, जैत्र सिंह, तेज सिंह और समर सिंह की उपलब्धियों का वर्णन है। रसिया की छतरी का लेख। चित्तौड़ में रसिया की छतरी पर यह लेख लगा हुआ था। इसका रचयिता वेद शर्मा था। इसमें बप्पा से नरवर्मा तक के गुहिल वंशी शासकों की उपलब्धियों पर प्रकाश पड़ता है। चित्तौड़ के पार्श्वनाथ मंदिर का लेख। इस लेख से पता चलता है कि राजा तेज सिंह की पत्नी जयतल देवी ने श्याम पार्श्वनाथ मंदिर बनवाया था। इस लेख से मेवाड़ के शासकों की धार्मिक सहिष्णुता की जानकारी मिलती है। अचलेश्वर का लेख। यह लेख आबू के अचलेश्वर मंदिर के पास मठ के एक चौपाल की दीवार में लगा हुआ है। शुभचंद्र इस लेख का लेखक और कर्म सिंह उत्कीर्णक था। इस लेख में नागदा में हारित ऋषि की तपस्या और उनकी कृपा से बप्पा को राजत्व की प्राप्ति तथा बप्पा से लेकर समर सिंह तक की वंशावली मिलती है। गंभीर नदी के पुल का शिलालेख। यह लेख मेवाड़ के शासक समर सिंह के समय का है, जिसे संभवतः अलाउद्दीन खिलजी ने इस पुल के निर्माण के दौरान उसमें लगवा दिया। इस लेख से समर सिंह द्वारा भूमि दान देने की जानकारी मिलती है।
श्रृंगी ऋषि का लेख। राणा मोकल के समय यह लेख एकलिंगी उदयपुर के समीप श्रृंगी ऋषि नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। इसके रचयिता कविराज वाणीविलास योगेश्वर और उत्कीर्ण का पन्ना थे। इस लेख से राणा हमीर की उपलब्धियों और भीलों की सामाजिक स्थिति का पता चलता है। इस लेख में राणा लाखे के बारे में कहा गया है कि उसने काशी, प्रयाग और गया में हिंदुओं के लिए जाने वाले कर को हटवारा तथा गया में मंदिर, गया में मंदिर बनवाए। देलवाड़ा का लेख। देलवाड़ा से प्राप्त इस लेख से टंक नाम की मुद्रा के प्रचलन की जानकारी मिलती है। यह लेख संस्कृत और मेवाड़ी भाषा में है। रणकपुर प्रशस्ति। कुंभाकालीन यह प्रशस्ति रणकपुर के चौमुखा मंदिर से मिली है। इसकी भाषा संस्कृत तथा लिपि नागरी है। यह लेख मेवाड़ के गुहिल वंश के वंशक्रम की जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। इसमें बप्पा तथा कालभोज को अलग अलग व्यक्ति माना है तथा बप्पा को गुहिल का पिता बताया है। कुंभलगढ़ का शिलालेख। कुंभा की विजयों का विस्तृत वर्णन इस लेख में दिया गया है। डॉक्टर ओझा के अनुसार इस लेख का रचयिता महेश था। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति। चित्तौड़ के किले में कीर्ति स्तंभ की नौवीं अर्थात अंतिम मंजिल पर यह प्रशस्ति उत्कीर्ण है। इस प्रशस्ति के रचयिता कवि अत्रि और महेश थे। इस लेख में कुंभा की उपलब्धियों और उसके व्यक्तित्व गुणों, उपाधियों, संगीत ग्रंथों की जानकारी मिलती है। बीकानेर की रायसिंह प्रशस्ति। बीकानेर के दुर्ग के सूरजपोल के पार्श्व में लगी यह प्रशस्ति महाराजा राय सिंह के समय की है। इसकी भाषा संस्कृत है। इसमें बीकानेर के दुर्ग के निर्माण की जानकारी मिलती है। इस प्रशस्ति में राव बीका से राय सिंह तक के बीकानेर के शासकों की उपलब्धियों का ज्ञान होता है। इस प्रशस्ति का रचयिता जैता नाम का एक जैन मुनि था। आमेर का लेख। यह लेख राजा मानसिंह के समय का है, जिसमें कच्छावा वंश को रघुवंश तिलक कहा गया है तथा इसमें पृथ्वीराज, उसके पुत्र भारमल, उसके पुत्र भगवान दास और उसके पुत्र महाराज मानसिंह के नाम क्रम से प्राप्त होते हैं। इसमें जहांगीर के राज्य की दुहाई दी गई है, जिससे आमेर और मुगलों के संबंधों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इस लेख में मानसिंह द्वारा जमवारामगढ़ के दुर्ग के निर्माण का उल्लेख भी मिलता है। मांडल की जगन्नाथ कच्छावा की छतरी का लेख। मांडल भीलवाड़ा में जगन्नाथ कच्छावा की बत्तीस खंभों की छतरी स्थित है, जिसे सिंहेश्वरी महादेव का मंदिर भी कहते हैं। इसमें उल्लेख है कि मेवाड़ अभियान से लौटते समय जगन्नाथ कच्छावा का देहांत मांडल में हुआ था, जिसके स्मारक के रूप में छतरी बनाई गई।
जगन्नाथ राय प्रशस्ति। यह प्रशस्ति उदयपुर के जगन्नाथ राय मंदिर के सभा मंडप पर लगी हुई है। इस मंदिर का निर्माण मेवाड़ महाराणा जगत सिंह प्रथम ने करवाया था। इसमें बप्पा से लेकर सांगा तक मेवाड़ के शासकों की उपलब्धियों का वर्णन है। इसमें हल्दी घाटी के युद्ध का भी वर्णन मिलता है। त्रिमुखी बावड़ी का लेख। यह प्रशस्ति देवारी के पास त्रिमुखी बावड़ी में लगी हुई है। इसमें राज सिंह के समय सर्व ऋतु विलास नाम के बाग बनाए जाने, मालपुरा की विजय और लूट, चारुमती का विवाह, डूंगरपुर की विजय आदि का उल्लेख मिलता है। राज प्रशस्ति। मेवाड़ के महाराणा राज सिंह ने अकाल के समय प्रजा को राहत पहुँचाने के लिए राजसमंद नामक विशाल झील का निर्माण करवाया था। इस झील की पाल पर 25 पाषाण पट्टिकाओं पर यह प्रशस्ति उत्कीर्ण है। संस्कृत पद्य भाषा में लिखी यह प्रशस्ति का रचयिता रणछोड़ भट्ट था। राज प्रशस्ति को भारत का सबसे बड़ा शिलालेख माना जाता है। इस प्रशस्ति में मेवाड़ का विस्तृत व क्रमबद्ध इतिहास लिखा गया है। यह प्रशस्ति सत्रहवीं शताब्दी के मेवाड़ की सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, धार्मिक, तकनीकी और आर्थिक स्थिति के बारे में पर्याप्त जानकारी प्रदान करती है। आज हम इतनी बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।